अस्सलाम वालेकुम, आज डेट है एट्थ ऑफ दिसंबर और आज हम बात करने जा रहे हैं GUFIC BIOSCIENCES LTD के SEPTEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। जी हाँ, SEPTEMBER का क्वार्टरली रिजल्ट रिसेंटली कंपनी ने अनाउंस किया है और इस वीडियो में हम जानेंगे कंपनी ने अपने SEPTEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्म किया है। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार चैनल पर आ रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस तरीके की रेगुलर वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूं, तो रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इंस्टाग्राम पर अगर आप मुझे फॉलो करना चाहें तो Sarfaraz Daily के नाम से अकाउंट अवेलेबल है, वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। GUFIC BIOSCIENCES LTD 225 रुपीज़ पर यह कंपनी अभी ट्रेड कर रही है। 11.38% का पॉजिटिव रिटर्न आज की डेट में दिखाया है। एक हफ्ते का चार्ट पैटर्न अगर हम देखें तो 6.61% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर एक महीने का ग्राफ देखें तो 7.20% का पॉजिटिव रिटर्न है। एक साल की अगर बात की जाए तो 68% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर हम पाँच साल का बात, पाँच साल की बात करें तो 334% का पॉजिटिव रिटर्न है। मैक्सिमम में अगर हम जाएँ तो 584% का पॉजिटिव रिटर्न है। तो इस तरह के आप देख सकते हैं कि भले ही बहुत ज़्यादा अच्छा रिटर्न नहीं दिया, लेकिन फिर भी एफडी से अच्छा रिटर्न है। तो किस इंडस्ट्री से बिलोंग करती है? फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करती है, हेल्थ केयर इंडस्ट्री से। स्मॉल कैप कंपनी है, 1963 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। स्टॉक अभी 740 पर रैंक कर रहा है ओवरऑल। वहीं कंपनी प्रोफाइल की बात करें तो GUFIC BIOSCIENCES LTD manufacture pharmaceutical medic, medic, medicinal, medicinal chemicals. तो मेडिसिन से रिलेटेड जो केमिकल होते हैं उसे बोलते हैं medicinal chemical and botanical products. तो ये कंपनी जो बनाती है, साथ ही साथ जो है कुछ इस तरीके से वेबसाइट है कंपनी की, देख सकते हैं। ये हो गया पीपीएस ट्यूब, प्रोसिल, एक्स्ट्रासुन, एपी, मतलब ये प्रोडक्ट के नेम है। ये सारी चीज़ें ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, मेनली मेडिसिन में बनाती है कंपनी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये सारे प्रोडक्ट हैं इस कंपनी के, देख सकते हैं gufic डॉट कॉम, ये सारे प्रोडक्ट हैं, देख सकते हैं स्क्रीन पर आप, ये सारे जो हैं प्रोडक्ट हैं इनके। ये है shapers, roll on, shaper dry fill और इस तरीके से बहुत सारी मेडिसिन है वो ये कंपनी बनाती है। तो मोटा माटी आप समझिए कि कंपनी जो है मेडिसिन बनाती है। तो वैल्यूएशन की अगर बात करें तो सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 37.57 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 44.40 है। सेक्टर का प्राइस टू बुक वैल्यू 5.03 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू बुक रेशियो 11.32 है। वहीं अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हैं, प्रमोटर के पास 75% की होल्डिंग है, वहीं म्यूचुअल फंड के पास 2.13% की, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास 0, फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 1.52% की होल्डिंग, रिटेल के पास 20.87% की होल्डिंग है।
तो सीधा इनका रिजल्ट देखते हैं। तो according to screener dot in हम रिजल्ट देखेंगे GUFIC BIOSCIENCES लिमिटेड के SEPTEMBER का क्वार्टरली रिजल्ट हम देखेंगे। रिजल्ट के बाद हम पॉजिटिव पॉइंट नेगेटिव पॉइंट की बात करेंगे, देन लास्ट में हम बात करेंगे इंट्रिंसिक वैल्यू की। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, कंप्लीट वीडियो देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखेंगे क्वार्टरली रिजल्ट। तो देख सकते हैं रेवेन्यू जो इनका जून क्वार्टर में 251 करोड़ रुपीस का था वो SEPTEMBER क्वार्टर में कम हुआ है और कम होकर कितना हो गया 194 करोड़ रुपीस। वहीं अगर हम बात करें इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट की तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट 46 करोड़ रुपीस से कम होकर हो गया है 36 करोड़ रुपीस। नेट प्रॉफिट की अगर बात की जाए तो 31 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट कम होकर हो गया है 23 करोड़ रुपीस। तो देख सकते हैं भले पिछले क्वार्टर के मुकाबले कम हुआ है, लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं पिछले कई क्वार्टर्स में आप देख सकते हैं नेट प्रॉफिट जो है ज़्यादा है, सिर्फ पिछले क्वार्टर को छोड़कर और इससे पहले के क्वार्टर से अच्छा परफॉर्मेंस है। तो रेवेन्यू जो इनका रिजल्ट आया है वो पिछले क्वार्टर से अच्छा तो नहीं आया है, लेकिन फिर भी जो रिजल्ट है वो आप कह सकते हैं अच्छा आया है, क्योंकि SEPTEMBER 2020 से अगर कंपेयर करेंगे तो उससे ज़्यादा रेवेन्यू भी है, उससे ज़्यादा ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी है और नेट प्रॉफिट भी उससे ज़्यादा है। मार्केट कॉम्पिटिटर कौन है इनके? Sun Pharma Industries, Doctor Reddy Labs, Cipla Pharma, Pharma Enterprises, Torrent Pharma, Cadila Health Care, Biocon, ये इनके मार्केट कॉम्पिटिटर हैं अभी मार्केट में। वहीं बात करें अगर pros and pros and consequences के, तो पॉजिटिव पॉइंट क्या है कंपनी का? पॉजिटिव पॉइंट ये है कंपनी ने अपने कर्ज को कम किया है, साथ ही साथ क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा एक्सपेक्ट किया था, दिया भी है आप कह सकते हैं। प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी अच्छा दिखाया है पाँच सालों में कंपनी ने, रिटर्न ऑन इक्विटी भी अच्छा जनरेट किया है, प्रमोटर की होल्डिंग भी इंक्रीज हुई है और साथ ही साथ सेल्स ग्रोथ भी पिछले दस सालों का काफ़ी अच्छा है। तो ये सारे पॉजिटिव पॉइंट हैं कंपनी के। निगेटिव पॉइंट क्या है? निगेटिव पॉइंट यही एक है कि कंपनी लगभग 10 गुना महंगी है, 9.83 टाइम्स महंगी है अपनी रियल वैल्यू पर। अगर कंपनी की रियल वैल्यू एक रुपये है तो कंपनी अभी नौ रुपये तिरासी पैसे पे अवेलेबल है, इतनी ज़्यादा महंगी है। तो आप ये समझिए। वहीं अगर हम बात करें इंट्रिंसिक वैल्यू की तो according to ticker tape dot in Gufic Biosciences Limited का जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो अभी सही नहीं है, कंपनी काफ़ी महंगी है। रिटर्न वर्सेस एफडी की बात करें तो एफडी से अच्छा रिटर्न इसने दिया है हिस्टोरिकली। डिविडेंड की कुछ खास हिस्ट्री नहीं रही है। एंट्री पॉइंट के लिहाज से स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में नहीं है और ना ही कोई रेड फ्लैग इस कंपनी पर अवेलेबल है। तो ये थी मेरी वीडियो GUFIC BIOSCIENCES लिमिटेड के SEPTEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। वीडियो में मैंने पॉजिटिव पॉइंट भी बताया और नेगेटिव पॉइंट भी बताए। तो अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। थोड़ी सी भी अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। इंस्टाग्राम पर अगर आप मुझे फॉलो करना चाहें तो Sarfaraz Daily के नाम से अकाउंट अवेलेबल है, वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।